युगों से चला आ रहा भरतिय सब्यता का प्रवा आज तक मिट नहीं सका नहीं मिट सकी इस देश की सनातन संस्कुरूती हजारों साल पुरानी संस्कुरूती आज भी अजर अमर है तो इसके पीछे कितने ही प्रताप युद्दाओं और महापुरुशों का बलिदान है राजस्थान के महाराणा प्रताप महाराष्ट के चत्रपती सिवाजी सौराष्ट के हमिर्सीह गोहिल और मद्य गुजरात के सामन्सीह भी होला ये सारे सुर्वीर न होते तो हिंदुस्तान में मुगल सामराज्यका जंडा लहराता होता आज हम ऐसे ही सामन्सीह की बेटी से कौन साधी करना चाहता था यह सारे राज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखे अल्लावदिन खिलजीन गुजरात की कमजोर राच किये परिस्तितियों को पहिचान कर 23 फरवरी 1299 में उलुग खान और नुसरत खान को लेकर राजस्थान के पत्रीले रास्ते से मौडासा पहुचते ही पाटन को लूट लिया और पाटन के राजा करनदेव वागेला को पराजित करते ही गुजरात में सोलंकी वंच के सासन का अंत हो गया लेकिन अल्लाओदिन खिलजीन पाटन की राजगादी को संबाल नहीं पाया मुझप फरवन्स का बाच्षा एहमद खान 26 जनवरी 1411 में पाटन की राजगादी को जितते ही वहां से राजदानी को हटा कर अहमदाबाद को राजदानी गोसित कर दिया मुस्लिम सल्तनत का सामराज्य बढ़ाने के लिए अहमद साह ने छोटे-छोटे राज़्यों को हरा कर अपना मुगलक शेत्र बढ़ाने में लग गया और सासन व्यवस्ता को सूसम्रुद करने के लिए हिंदू राज परिवारों के साथ लूट फांट और जबरन सादिया रचाकर सारे हिंदूों को मुस्लिम बनाने लगा मुस्लिम धर्मका बढ़ावा करने के लिए वे शाम, दाम और दंड सारे रास्ते अपनाने लगा मुस्लिम सासन के दौरान हिंदू परिवार के लिए चारो और से अराजकता के साथ बहुत ही कठिन दिन सुरू हो गए थे तब उम्मित की आखरी सोनेरी की रंज से गांतिनगर से नर्स्दिक देह गाव के पास आया हुआ बहियल जो उस समय बिहोल राज्य से जाना जाता था वहां के तिन सो साथ गांव को स्वतंत्र गोसित करके वहां के सोलंकी राजा ने खुद को आजात बताया और तब से ये लोग बिहोल या बिहोला के नाम से जाने गए और तब से बिहोला राजपुत वंस की साखा अस्तित्व में आई सामन सीम बिहोला सोलंकी वंस की बिहोल साखा के ठाकुर थे यहां ठाकुर का मतलब राजा या ठाकुर साहिब ऐसा होता था सामन सीम बिहोला का जन्म सन 1380 में हुआ था ऐसा माना जाता है कि उनका राज्य आज का गांधी नगर अहमदाबाद के आसपास का इलाखा और साबरकाठा के शामिल थे उस समय बहियल एक उच्चस्तरिय और सम्रुद्ध राज्य था एक दिन अहमदाबाद के बादशाह अहमद साह ने सामन सी को अपना राज्य मुगल सामराज्य में सामिल करने के लिए संदेशा बेज कर अहमदाबाद आमंद्रित किया और साही महमान खाने में रहने का प्रबंद भी करवाया तब एक दिन सामन सी गर्मियों के दिनों में माथे पे पगड़ी जैसा कपड़ा ढक कर चल रहे थे तब साही महल के जरूखे में बैठे कुछ राजपुतों ने सामन सी का मजा गुड़ाया और कहा कि इतनी दूप में अपना मुछुपा कर कौन आ रहा है यह बात सुनते ही सामन सी का खुन खोल गया और गुस्से से तलवार पे हाथ रख कर जवाब दिया कि अपनी माँ बहन और बेटियों को मुसल्मानों के हाथ सौप कर आप ऐसे बेसरमों की तरह क्या हस रहे हो मुछ तो आपको चुपाना चाहिए सामन सी का यह रवद्र स्वरुप देख कर सारे राजपूत सर्म के मारे अपना मुछ निचा कर दिया फिर सभी राजपूत बात्साह के पास जाकर सारी बात बताई और ये भी कहा कि जहाँ अपना आपके साथ हमारी बेटियों का वहवाहिक सबंद रखने से हम हिंदू समाज में बदनाम और अफमानित हो रहे हैं सामन्सी बीहोला ने हमें सुल्टान का ससूर कहकर अपना मुह काला करने को कहा तभी बात्साह ने फर्मान किया कि सामन्सी को तुरंत कैद किया जाए पर राजपूतो ने बात्साह को रोक कर कहा कि ऐसे सदा करने से हमारा कलंग दूर नहीं होगा अगर आप उनकी बेटी सामन सीष को राजदर्बार में बुलाकर राजकुमर्बास साधी करने का प्रस्ताव रखा। सामंसीह की बेटी 7 साल की छोटी बच्ची थी इसलिए समनसीह ने मना कर दिया लेकिन बात्साह की जिद के आगे समनसीह को जबरन यह प्रस्ताव स्विकार करना पड़ा फिर बात्साह ने उन राजपुतों को यह बात बताई तो राजकुतों ने कहा कि सामन सीह अभी अहमदाबाद में था इसलिए मान गया लेकिन वे बिहोल में जाकर जरूर मुकर जाएगा बातसाह ने दुसरे ही दिन सामन सीह को राजदरवार में बुला कर यह साधी हम जल्द ही करना चाहते हैं ऐसा बताया तब सामन सीह ने बड़ी चतुराई और होस्यारी से जवाब दिया कि आपकी साही सल्तनत की सोभा बढ़ाए ऐसे बारात का स्वागत में कर सकू ऐसी मेरी हैसियत नहीं है मतलब की मेरे पास इतने सारे पैसे नहीं है तब बात्साह ने साधी का पुरा खर्च अपने साही खजाने में से करने का आदेश दिया और फिर सो उंट के साथ सोना चांदी और जवेरात के साथ सामन सीह को बिहोल की और सनमान के साथ बिदा किया सामन सीह ने समराट से बड़ी मात्रा में धन प्राप्त करते ही बिहोल के किले को मजबुत करवाया और अनाज के गठडों, पाने के कुओ, गास के गाठों के साथ बड़ी मात्रा में युद्ध सामगरिय कत्र कर ली इसके साथ ही उन्होंने बिहोल से 30 किलोमेटर दुर जंगल में एक दुरगम पहाड़ी पर माजुम नदी और वात्रक नदी के संगम के पास आया हुआ गोड़ा पावठी नामक प्रसिद्ध स्थान पर एक विसाल युद्ध किल्ला बनवाया जहां पर उन्होंने युद्ध के लिए किल्ले को परियाप्त रूप से तयार कर लिया और वहां पर छिपने के लिए जमिन के अंदर तहखाने बनवाये जो आज भी मौजुद है सामनसीह ने बिहोल में 5000 युद्धाओं को तयार किये और फिर अहमदाबाद के बाच्षाह अहमद शाह को साधी का आमंतरन बेजा साधीका निबंतरन मिलते ही अमीर उम्राव और सैना के साथ पुलकित होकर ढोल मुरुदंग और बारात के साथ बिहोल गाव के पास आ पहुचा वहां पर सामनसीह ने बारात का स्वागत किया बाच्षाह ने कहा ठाकुर साभ साही सान को देखके बारात की ऐसी खातिरदारी करना कि देखने वाले देखते रह जाए सामनसी ने कहा कि जहापना आप चिंता मत करो आपकी खातिरदारी में कोई कमी नहीं आएगी लेकिन जहापना एक चिंता है कि हमारे यहाँ अविलकुलाल और कुलाब की पंखुडियों के साथ तोप और बंदुक की आवाज के साथ बारात का स्वागत करने का रिवाज है हम लोग हमारे रिवाज के मुताबिक आपका स्वागत कर रहे हो और ये सब देखकर कुछ कही सुनी हो जाए तो बारात में जंग सुरू हो जाएगी यह बात की चिंता है तब बात्साह ने कहा कि ठाक और शाब हम हिंदू के वहां बारात लेके आए है तो आपके रिवाज से ही साधी होगी तब बात्साह ने बारात में आए सबी को स्वागत के दर्मियान लड़की वाडों की और से कुछ भी हो जाए तो हमें चिंता छोड़ कर सांती बनाए रखना है ऐसा हुकुम दे दिया सामन्सीं बात्साह का आधर सतकार करने के बाद बिहुल में वापसा गए और सारे सैनिको क किल्ले के उपर बंदूक और तोब के साथ खड़े कर दिये हमत्साह की बारात किल्ले के नज़्दिक आते ही बारात के उपर अभिल गुलाल की मौचारे शुरू हो गई यही मौके का फाइदा उठाते सैनिकों ने बिहोल के किल्ले से तोप और बंदू की गोलियों की बारिज सुरू कर दी देखते ही देखते बादशाह की बारात और सैना लासों के ढिर में तब्दिल होने लगी उसी समय अहमद शाह बादशाह हिंदू रिवाज के मुताबिक अपनी बारात का स्वागत देखकर मन ही मन मुश्कुराता था किन्तू किल्ले की और से लगातार गोलियों की बोचार और तोप मारों से अपने ही लोगों को मरते हुए देखा यह देखने के बाद खुद के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है ऐसा देरी से महसूस हुआ फिर बादशाह ने आक्रमन करने का आदेश दे दिया छोटे से राज्य के सामनसी पिहोला ने मुगल सल्तनत के अहमद शाह को दिन में तारे दिखा दिये तब परेशान हुआ बादशाह ने अहमदाबाद से और ज्यादा तोप और सैनिक बुलवाए विराट यवन सैन्ने को साथ दिनों तक टक कर देने के बाद बादशाह के सारे सैनिकों को सामनसी ने मौत के गाट उतार दिया और सामनसी बिहोल गाव को आग लगा कर वहां से गुप्त मार्ग से दोरी पावठी के दुर्गम स्थल पर जा पहुँचा और फिर बादशाह गाव में प्रवेश करके अपने अमिर उम्राव जो मर गए थे उनकी लासों की दफन विदी करना सुरू किया और बिहोल में तीन महिने तक रुका उसी समय बादशाह के गुप्त चरों ने बताया कि सामनसी यहां से नजदी की किल्ले में चुपा है यह सुनते ही बादशाह ने पावठी के आसपास के पूरे जंगल को काट कर गोड़ा पावठी के किल्ले पर आक्रमन कर दिया पर समनसी भी बहुत हिम्मत और बाहतूरी से दो महिने तक युद्ध करता रहा किन्तु इतनी बड़ी यवन फोज के सामने टिकना मुस्किल था तब उन्होंने अपनी बेटी की साधी इडर के राजकूर के साथ कर दी और वे मारवार जाकर आराम से अपनी बची हुई जि क्टीर से युद्ध करने का एलान कर दिया बारह साल तक सामनसी उस्यारी और चतूराई से बाच्षा के साहिनिकों की कतले आंग करता रहा तब अहमत साह सामनसी का यह आक्रमक रुप देखकर और बार बार युद्ध करने से बाच्वाए तंग आ गया और आखिर में बाद्शाह ने हार मान कर सामन सी के साथ समाधान कर लिया और 84 गाउं का राजवार वापस दिया सामन सी को राजवार वापस मिलते ही उन्होंने बाकी जिवन अपने परिवार के साथ बिहोल में आनन्दमय व्यतित किया और वे 1452 में इस धर्ती से बिदायली सच में सामन सी बिहोला एक सुर्विर पराक्रमी महायुद्धा थे मुगल समय में भारत के कई राजाओं ने अपने सामराज्य और शित्र बचाने के लिए अपना बलिदान दे दिया यदि भारत वर्ष के सारे राजपुत राजाओं ने अपनी विलासी जिंदिगी को त्याग कर दिया होता और मुगलों और विदेसी अक्रमनकारियों के खिलाब एक होकर आवाज उठाई होती और लड़ाई भी लड़ी होती तो आज भारत पुरा हिंदुस्तान होता और राजपुतों का समरज्य भी होता खेर हिंदुस्तान ने पहले ही गुलामी से गुजरने का समयताई कर लिया ह का.